Saral Srimadbhagvadgita. Gita chintan aur bodh। लेखक Ramchandra Jorwar, दार्शनिक सिद्ध साधक। अध्याय अठारह, मोक्ष संन्यास योग। कुल श्लोक अठहत्तर, भाग सतहत्तर, श्लोक सड़सठ से अठहत्तर। श्री गीता का महात्म्य। श्लोक सड़सठ, अध्याय अठारह। इदम ते नातपस्काय नाभक्ताय कदाचन, न चाशुश्रूष्वे वाच्यम न च मा योग्य सुयति। विषय, अयोग्य को गीता उपदेश देने पर रोक। अनुवाद, इस गीतारूप रहस्यमय उपदेश को कभी भी एक गैर तपस्वी को नहीं कहना चाहिए, न ही इसे किसी भक्तिरहित व्यक्ति से कहा जाना चाहिए और जो सुनना नहीं चाहता। इसी प्रकार जो मुझमें दोष देखता है उसे कभी नहीं कहना चाहिए। चिंतन, यहाँ इस संसार में हर मनुष्य की अपनी सामर्थ्य के अनुसार अलग अलग योग्यताएं होती हैं। धन या ऐश्वर्य तीन प्रकार का होता है। एक दैवीय यानी वैचारिक समृद्धि, दूसरी भौतिक समृद्धि और तीसरी राक्षसी समृद्धि। गीता शास्त्र ईश्वरीय यानी वैचारिक समृद्धि का भंडार है। गीता के इस वैचारिक खजाने यानी वास्तविक ईश्वर को वही लोग चुरा और आत्मसात कर सकते हैं जो हर बात को ध्यान से सोचते हैं और अपने जीवन में निर्णय लेते हैं। इसमें शास्त्रों को जानने वाले वैज्ञानिक, ईश्वर का ज्ञान प्राप्त करने वाले संत, साहित्य का ज्ञान रखने वाले कवि और लेखक जैसे बुद्धिजीवी शामिल हैं। वे ब्रह्म, ब्रह्मांड, ईश्वर की खोज में हैं। इसके निर्माण का मूल रहस्य ज्ञात है, इसलिए उन्हें भौतिक और आसुरी संपत्ति, समृद्धि में कोई दिलचस्पी नहीं है। लेकिन इस भौतिक समृद्धि को बढ़ाने में उनका हाथ है जो वैचारिक संपदा को इकट्ठा कर उसे सही ढंग से उपयोग कर सके। अपने सत्व गुण गुणों के कारण वैचारिक और भौतिक समृद्धि के फलने फूलने में ही इन्हें सुख और संतुष्टि प्राप्त होती है। लेकिन कई लोगों की आदत होती है केवल लूटपाट करना और कुछ लोगों द्वारा समृद्ध धन इकट्ठा करना। उन्हें वैचारिक धन में कोई दिलचस्पी नहीं है, वे केवल भौतिक सुखों में ही सुख मानते हैं। राक्षसी वृत्ति वाले तमोगुणी लोग केवल द्वेष और ईर्ष्या रूपी धन इकट्ठा करते हैं और दूसरों की बौद्धिक और भौतिक संपदा को नष्ट करने का अनुसरण करते हैं। किसी के द्वारा एकत्रित और बढ़ाई गई वैचारिक और भौतिक समृद्धि को ये सहन नहीं करते। इसलिए उनकी पूरी बुद्धि बहुत मंद है, क्योंकि उनका रवैया हमेशा नकारात्मक होता है। उन्हें चार चार बार कहने पर भी नहीं मिलता, याद नहीं रहता, समझ में नहीं आता। उनके सामने कुछ दार्शनिक बातें करना अपना समय और जीवन बर्बाद करने जैसा है। इसलिए भगवान इस गीता ज्ञान के संबंध में अर्जुन को चेतावनी देते हैं। यह गीता ज्ञानयज्ञ केवल उन्हीं के लिए है जो इससे कुछ सीखकर अपना परिवार, राष्ट्र और विश्व का वैचारिक रूप से विकास कर सकें। वे इस धरती को हर तरह से समृद्ध कर सकते हैं। यह ज्ञान उन तक पहुंचाना और उन्हें समझाना आवश्यक है। तीन तरह के लोग होते हैं जो अपने स्वभाव के अनुसार मनुष्य में ज्ञान प्राप्त करते हैं। जो सही विचारों को केवल इंगित करके, पढ़कर, मनन करके, इशारे करके और कहकर पकड़ लेता है, उसके पास उन्हें दोहराने का समय नहीं होता। ये वही हैं। दूसरा, उन्हें गहराई में जाकर समझाना होगा। जब उन्हें तरह तरह के उदाहरण देकर मनाना होता है तो वे उन विचारों को समझ जाते हैं।
जो तीसरे हैं उन्हें कुछ भी कहा जाए, वे नहीं समझते। उन्हें समझाना पत्थर पर सिर मारने जैसा है। भगवान ने यहाँ इन लोगों से सावधान रहने की चेतावनी दी है। भगवंत कहते हैं, यह ज्ञेय और रहस्यमय उपदेश तपस्या न करने वाले व्यक्ति को कभी नहीं देना चाहिए। न ही किसी अधर्मी व्यक्ति से कहा जाना चाहिए और जो सुनने को तैयार नहीं है। इसी प्रकार जो मुझमें दोष देखता है, उसे कभी नहीं बताना चाहिए। बोध, हमारा जीवन सदा उन्नति करने का, श्रेष्ठ बनने का है, नीचा दिखाने के लिए नहीं। जो लोग वैचारिक मिलन करते हैं वे अपने जीवन और दूसरों के जीवन को आगे बढ़ाते हैं और समृद्ध करते हैं। लेकिन कुछ मंदबुद्धि लोग भी होते हैं जो खुद आगे नहीं बढ़ते और जो आगे बढ़ते हैं उन्हें आगे बढ़ने नहीं देते। उन्हें आसुरी यानी राक्षसी प्रवृत्ति वाले लोग कहा जाता है। उनके सामने ज्ञान और ईश्वर जैसी बातें करना छलनी में पानी डालने जैसा है। हम बस इतना कर सकते हैं कि उन्हें वैसे ही जीवित रखें जैसे वे पैदा हुए थे, क्योंकि इन मंदबुद्धि लोगों को बताने में समय और जीवन व्यतीत करने से कुछ हासिल नहीं होता। उनमें सुधार लाना संभव नहीं है क्योंकि उनके स्वभाव में वह दोष है। वे न केवल अच्छे मनुष्य से घृणा और ईर्ष्या करते हैं, बल्कि वे स्वयं परमेश्वर से भी घृणा और ईर्ष्या करते हैं। उन्हें जरा भी ज्ञान नहीं है कि वह परमात्मा क्या है और हमारी उत्पत्ति उसी परमात्मा से हुई है। गीता ज्ञान जीवन का सर्वोत्तम ज्ञान है। ये ज्ञान ही वास्तविक परमपिता परमात्मा का मिलन कराता है। गीता दर्शन उनके लिए है जो जीवन को जानने के इच्छुक हैं, जो ईश्वर को जानकर अपने को बचाना चाहते हैं। इसका लाभ उन्हें ही होगा जो इस तरह की प्रगति के शिखर पर पहुंचना चाहते हैं। ऐसा वही कर पाएगा जो वैचारिक सागर की तह तक जाकर वैचारिक मोती बटोर सके। श्लोक अड़सठ और उनहत्तर अध्याय अठारह। य इमं परमं गुह्यं मद्भक्तेष्वभिधास्यति भक्तिं मयि परां कृत्वा मामेवैष्यत्य संशयः। न च तस्मान्मनुष्येषु कश्चिन्मे प्रियकृतम् भवेता न च मे तस्मादन्य प्रियतरो भुवि। विषय श्रीगीता प्रचार की महानता। अनुवाद, जो पुरुष मेरे प्रति परम प्रेम से मेरे भक्तों को इस परम गुह्य गीता शास्त्र का पाठ करता है, वह निश्चय ही मुझे प्राप्त होता है। मनुष्यों में ऐसा कोई नहीं है जिसने मेरा प्रिय कार्य किया हो, और न ही भविष्य में उनसे अधिक प्रिय इस पृथ्वी पर कोई होगा। चिंतन, भगवान ने स्वयं इस गीता ज्ञान, ईश्वरीय शक्ति के ज्ञान को अर्जुन के माध्यम से कृष्ण का अवतार लेकर दुनिया के सामने प्रकट किया है। वास्तव में उस परमात्मा की यही इच्छा थी कि मनुष्य परमात्मा को जानकर संपूर्ण जीवन का यह ज्ञान प्राप्त करे। तो इतने सारे योद्धा एक दूसरे के खिलाफ क्यों हो जाते हैं? ऐसी पृष्ठभूमि में भगवान ने युद्ध भूमि में अर्जुन को यह तत्वज्ञान बताया है। युद्ध और लड़ाई की घटनाएं हमेशा किसी की अज्ञानता, मूर्खता से पैदा होती हैं। महाभारत में ऐसे मूर्खों की कोई कमी नहीं थी क्योंकि वे कुरुक्षेत्र के पवित्र युद्ध के मैदान में एक दूसरे को मारने के लिए आमने सामने थे। आज भी दुनिया की वही तस्वीर मौजूद है जो रामायण काल में राम रावण युद्ध के दौरान देखने को मिली थी। लोग आसानी से मरने और मारने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन वे खुद को बदलने और बुद्धिमानी से जीने के लिए तैयार नहीं होते।
इसलिए इन मूर्खों को सीधा करने के लिए भगवान को बार बार जन्म लेना पड़ता है। इनके द्वारा किए गए पापों को धोने के लिए काम करना होगा, फिर भी हम मूर्ख यह नहीं समझ पाते कि हम अपने पापों का बोझ ईश्वर पर क्यों ला दें, उसे परेशान क्यों करें। इसके विपरीत उनकी पूजा, कीर्तन और उनकी स्तुति गाकर एक सुंदर, सुखी और संतुष्ट जीवन व्यतीत करना चाहिए। लेकिन हम जैसे मूर्ख इसे कभी नहीं समझ पाते। इसलिए भगवान ने हमें ज्ञान का यह भंडार और वैचारिक गीत दिए हैं। शरीर की ओर से व्यक्ति आते जाते हैं, लेकिन अक्षर अक्षर हैं, शाश्वत हैं। यह गीता ज्ञान यज्ञ उतना ही महत्वपूर्ण है क्योंकि यह आने वाली पीढ़ियों के लिए जीवन के मार्ग को आसान बनाता है। भगवान भौतिक रूप से यहाँ नहीं है, लेकिन वे अपने गीता ज्ञान के साथ हमेशा हम में हैं। उन्हें केवल छवियों में खोजने के बजाय यदि हम उन्हें इस शाब्दिक गीता ज्ञान यज्ञ में पाते हैं, तो वे इन शब्दों के माध्यम से हमसे संवाद करते हैं, सीधे बात कर रहे हैं। इस गीता के ज्ञान से उन्होंने वास्तविक युद्धभूमि में अर्जुन को जो आनंद दिया था, वह आज हमें इन अक्षरों के ज्ञान से दे रहे हैं। यह ज्ञान पीढ़ी दर पीढ़ी नीचे पारित किया जाता है। इन वचनों के द्वारा परमेश्वर हमसे मिलना और संवाद करना जारी रखेगा। वास्तविक परमात्मा द्वारा दिया गया यह ज्ञान हमें उनके प्रत्यक्ष दर्शन कराता है, उनके अस्तित्व से अवगत कराता है और हमें यह ज्ञान देता है कि कैसे हम अपनी शापित मानव योनि से मुक्त हो सकते हैं, कैसे मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं और कैसे सर्वोच्च पिता परमात्मा के साथ एक हो सकते हैं। इसलिए अंत में भगवान इस विषय में कहते हैं, निस्संदेह जो पुरुष परम प्रेम से मेरे भक्तों को यह परम गुह्य गीता शास्त्र सुनाएगा, वह उसे प्राप्त करेगा। मनुष्यों में ऐसा कोई नहीं है जिसने मेरा प्रिय कार्य किया हो, और न ही भविष्य में उनसे अधिक प्रिय इस पृथ्वी पर कोई होगा। बोध। गीता के संवाद के माध्यम से इस गीता ज्ञान आधारित यज्ञ को संपन्न करने वालों को भगवान के सीधे हमसे बात करने, हमसे संवाद करने की अनुभूति अक्सर होती है। परमात्मा से बात करने का, सुनने का इससे अच्छा अवसर जीवन में बार बार जन्म लेने से भी नहीं मिलेगा। इसलिए इस अवसर को व्यर्थ गंवाए बिना इस जन्म में चारों कार्यों को अभी हाथ में छोड़कर गीता के रूप में परमपिता परमात्मा श्री कृष्ण से संवाद करना चाहिए और अपने मानव जन्म को सार्थक बनाना चाहिए। मुक्ति का आनंद, वह समारोह इस जन्म में ही प्राप्त करना होगा। श्लोक सत्तर अध्याय अठारह। अध्येष्यते च य इमं धर्म्यं संवादमावयो ज्ञानयज्ञेन तेनाहमिष्ट स्यामिति मे मति। विषय श्रीगीता पाठ की महानता। अनुवाद। मेरा मत है कि जो मनुष्य हम लोगों के बीच धर्म संवाद के रूप में गीता शास्त्र का अध्ययन करता है वह भी ज्ञान से पूजित होगा। चिंतन। भगवान ने अर्जुन को गीता तत्वज्ञान उसके अवसाद से मुक्त होने के लिए बताया। वह अपने संबंधियों की हत्या के पाप के विचार से उदास था, ताकि अवसाद दूर हो जाए। अर्जुन की मनस्थिति प्रायः सामान्य मनुष्य की भी होती है। ऐसे छोटे छोटे कारणों से बहुत से लोग निराश हो जाते हैं और कुछ तो ऐसे अतिवादी कदम भी उठा लेते हैं कि आत्महत्या जैसा घोर पाप करने के लिए प्रलोभित हो जाते हैं।
जहाँ जीवन है, वहाँ संघर्ष है। इस जन्म के साथ साथ परेशानियां आती हैं, वे नहीं डरेंगे। इसके विपरीत हमें उनकी सीढ़ी बनानी चाहिए और अपनी ऊंचाइयों तक पहुंचना चाहिए। इन समस्याओं को भी अवसरों में बदलना चाहिए। मूल रूप से समस्याएं अवसरों के रूप में आती हैं। उन्हें ढाल के रूप में इस्तेमाल करने में सक्षम होना चाहिए। गड्ढों और कांटों को देखकर हमें इन समस्याओं से बचने और इनसे बचने में सक्षम होना चाहिए, जैसे हम अच्छी सड़क पर चलने की कोशिश करते हैं और खुद को उनसे बचाते हैं। साथ ही खेलकूद में जीवन का लुत्फ उठा सकते हैं। कोई कितना भी आपका रास्ता रोकने की कोशिश करे, अपने पैरों को पीछे खींचे, भले ही आपके रास्ते में कांटे हों, आपको उन सभी कठिनाइयों को सोच समझकर पार करने में सक्षम होना चाहिए। Srimadbhagvadgita हमें यही दर्शन सिखाती है। यही कारण है कि यह ज्ञान हजारों वर्षों से इतना प्रभावी, इतना जीवंत रहा है। गीता में पूरे जीवन के मुद्दे पर विचार किया गया है। गीता किसी भी कठिनाई को दूर करने की शक्ति देती है। गीता कभी भी अवसाद की वकालत नहीं करती, बल्कि जीवन से सभी अवसादों को दूर करने के सभी उपाय बताती है। जब भी हम बहुत उदास हो तो हमें सबसे पहले गीता का पाठ करना चाहिए और इसके सिद्धांतों को बिना कहीं जाए किसी के पास अदृश्य सलाह के लिए जाना चाहिए। वह आपके हर सवाल, हर समस्या का जवाब देती है। यह निश्चित रूप से आपको किसी भी डिप्रेशन से बाहर निकालती है। आजकल गीता जैसे तत्वज्ञान का प्रयोग किए बिना ही कितने कारणों से लोग हताश, निराश और आत्महत्या कर लेते हैं। भगवान ने अर्जुन को रणभूमि से भागने के लिए प्रोत्साहित नहीं किया, उन्होंने उसे प्रोत्साहित और युद्ध करने के लिए प्रेरित किया। गीता की महानता और महत्व को जाना जाता है। जिन लोगों ने इस गीता के दर्शन को हृदय से आत्मसात कर लिया है, वे उन कठिनाइयों से मुंह नहीं मोड़ेंगे, चाहे उनके जीवन में कितनी ही कठिनाइयां और संघर्ष क्यों न आ जाएं। इसके विपरीत वे उन समस्याओं से दोनों हाथों से निपटेंगे और उन समस्याओं को परास्त करेंगे और यही गीता शास्त्र, गीता तत्वज्ञान सफलता का वास्तविक रहस्य है। वही अर्थ, वही भगवंत गीता का सार यहाँ थोड़े भिन्न शब्दों में कहा जा रहा है। भगवान कहते हैं, मेरा मत है कि जो मनुष्य गीता शास्त्र का अध्ययन और अभ्यास हम दोनों अर्जुन और भगवान कृष्ण के बीच एक धार्मिक संवाद के रूप में करता है, वह इस ज्ञान से मेरी पूजा करेगा। बोध। गीता को सबसे पवित्र ग्रंथ क्यों माना जाता है? यह किसी भी स्थिति में, किसी भी संकट में व्यक्ति को सहज और गरिमापूर्ण जीवन जीने की प्रेरणा देती है। यह हमें ही तय करना है कि हम इन गीता शास्त्रों से क्या लेना चाहते हैं, इसीलिए गीता के कई पहलू हैं, यह नीरस नहीं है। मनुष्य जिस भाव से उसे पढ़ता है और मनन करता है, उसी के अनुसार उससे भिन्न भिन्न भाव प्रकट होते हैं। यह विचार के अमृतमय जल के साथ सदा बहने वाले झरने की तरह बहता है। मानसिक तृष्णा से व्याकुल हर आत्मा उस लयात्मक झरने के पास जाती है, उस मानसिक जल से अपनी प्यास बुझाती है और तृप्त हो जाती है।
श्लोक इकहत्तर अध्याय अठारह। श्रद्धावानंसूयश्च शृणुयादपि यो नर सोपि मुक्त शुभालोकान प्राप्नुयात् पुण्यकर्मणाम। विषय श्री गीता के श्रवण की महानता। अनुवाद, जो मनुष्य इस गीता शास्त्र को श्रद्धापूर्वक और बिना किसी पूर्वाग्रह के सुनता है, वह भी पापों से मुक्त हो जाता है और पुण्य कर्म करने वालों के श्रेष्ठ लोगों को प्राप्त होता है। चिंतन, सुनना, भजन, पढ़ना, कीर्तन, मनन करना ईश्वर की महानता को जानने के अलग अलग तरीके हैं। Srimadbhagvadgita में जीवन के ज्ञान के साथ साथ भगवान के ज्ञान को भी भगवान ने समान रूप से भावपूर्ण रूप से प्रतिपादित किया है। अर्जुन ने इस गीता के माध्यम से अपनी विश्वदृष्टि बनाई है। व्यक्ति गीता ज्ञान को भक्ति और विश्वास के साथ जितना अधिक आत्मसात करने का प्रयास करता है, उतना ही उसे ईश्वर के इस विराट रूप को देखने और अनुभव करने का अवसर प्राप्त होता है। लेकिन उसके लिए व्यक्ति की ईश्वर में आस्था उतनी ही मजबूत होनी चाहिए। परमेश्वर के इन वादों पर दृढ़ विश्वास होना चाहिए। यदि किसी मनुष्य के मन में इस गीता शास्त्र के प्रति आस्था की तो बात ही दूर, तनिक भी संदेह हो, तो उसकी दृष्टि में इस भगवंत की गीता का कोई महत्व नहीं होगा। वह इस गीता ज्ञान को अंधविश्वास, नास्तिकता की दृष्टि से देखेगा। फलत इस गीता दर्शन से उसे कुछ भी प्राप्त नहीं होगा, उसे कुछ भी लाभ नहीं होगा। इसलिए प्रभु कहते हैं कि जो मनुष्य इस गीता शास्त्र को श्रद्धापूर्वक और बिना किसी पूर्वाग्रह के सुनता है, वह भी पापों से मुक्त हो जाता है और पुण्य कर्म करने वालों के पुण्य लोकों को प्राप्त होता है। बोध, हमारी दृष्टि सदैव द्वंद्वात्मक ढंग से कार्य करती है, जिसे हम सकारात्मक और नकारात्मक दृष्टि कहते हैं। गीता सकारात्मक दृष्टिकोण देने वाला मनोविज्ञान है। वह नकारात्मक विचारों के आगे नहीं झुकती। वहीं दूसरी ओर यह हमारे मन के सभी नकारात्मक विचारों को बाहर निकाल देती है। यही गीता ग्रंथ का सही अर्थ है। जो नियमित रूप से गीता का पाठ नहीं कर पाते हैं, जो पढ़ पढ़ कर थक चुके हैं या पढ़ नहीं सकते, जो अर्थ नहीं समझ सकते, उनके लिए श्रवण सर्वोत्तम उपाय है। भगवान ने मार्ग सुझाया है कि वे अपने जानने वालों से इस गीता का श्रवण करें और इस प्रकार आचरण करके जीवन को सार्थक करें। जो इस गीता ज्ञान को हृदय से इस प्रकार सुनेंगे, उन्हें अपनी मुक्ति और मोक्ष का मार्ग अवश्य ही प्राप्त होगा। श्लोक बहत्तर अध्याय अठारह। कच्चिदेतच्छ्रुत पार्थ त्वयैकाग्रेण चेतसा कच्चिद ज्ञान सम्मोह प्रनष्टस्ते धनंजय। विषय, भगवान से प्रश्न यह जानने के लिए कि अर्जुन का यह गीता शास्त्र सुनकर मोह नष्ट हो गया या नहीं। अनुवाद, हे पार्थ, क्या आपने इस गीता शास्त्र को एकाग्र मन से सुना? और हे धनंजय, क्या आप अज्ञान से उत्पन्न मोह को नष्ट कर चुके हो? चिंतन, यह गीता में अर्जुन से भगवान का अंतिम प्रश्न है। इसके बाद गीता के संबंध में ईश्वर का कोई संवाद नहीं है। गीता के दूसरे अध्याय के दूसरे श्लोक से लेकर अठारहवें अध्याय के इस बहत्तरवें श्लोक तक अर्जुन को संपूर्ण उपदेश है। युद्ध के मैदान में युद्ध के शंख बज चुके हैं। यह युद्ध अब अपरिहार्य था। अर्जुन भी उसे टाल न सका और स्वयं भगवान भी उस युद्ध को टाल न सके।
दुर्योधन जैसे मूर्ख, अज्ञानी, स्वार्थी, लोभी लोगों के कारण इस पृथ्वी पर हमेशा युद्ध का ऐसा समय आता रहता है और इसमें अनेक निरपराध जीव मारे जाते हैं। इसलिए जीवन में ज्ञान जरूरी है, विचार जरूरी है, संस्कार जरूरी है। जब व्यक्ति को सही समय पर सही संस्कार मिल जाते हैं तो वह व्यक्ति एक अच्छा सकारात्मक जीवन जीने लगता है और दूसरों को भी वह उदाहरण प्रस्तुत कर सकारात्मक अच्छा जीवन जीने के लिए प्रेरित करता है। अच्छी और बुरी प्रवृत्तियां इसी भूमि पर, इस धरती पर समान रूप से जन्म लेती हैं और उनके बीच यह संघर्ष सदा चलता रहता है। लेकिन भगवान की शक्ति, उनकी ऊर्जा हमेशा सकारात्मक, अच्छी सोच वाले लोगों के साथ खड़ी रहती है। इसलिए यह संसार ईश्वर की कृपा से चिरकाल तक सुखी और संतुष्ट रहता है। ईश्वर का संदेश है कि आप स्वयं अच्छा, सुखी और संतुष्ट जीवन जिए और दूसरों को भी सुखी और संतुष्ट जीवन जीने में मदद करें। यहाँ जन्म लेने वाली दुष्ट प्रवृत्तियों का नाश करो, जड़ से उखाड़ फेंको, तभी मैं इस दुनिया में खुशी से रह सकता हूँ। उस दुष्ट प्रवृत्ति से लड़ने के लिए भगवान ने इस गीता के माध्यम से अर्जुन के मन को बदलने का भरसक प्रयास किया है और वही प्रश्न भगवान यहाँ अर्जुन से पूछ रहे हैं। हे पार्थ, क्या आपने इस गीता शास्त्र को एकाग्र मन से सुना? और हे धनंजय, क्या अज्ञान से उत्पन्न तुम्हारा मोह नष्ट हो गया है? बोध। जब कोई वास्तविक संकट हम पर आता है तो हम बुरी तरह से जाग जाते हैं। तब तक हमें इस महत्वपूर्ण ज्ञान, मनोविज्ञान की अधिक आवश्यकता नहीं है। लोगों को बहुत सारी शारीरिक बीमारियां हो जाती हैं, इसलिए वे अस्पताल जाते हैं और तुरंत डॉक्टर से इलाज कराते हैं। लेकिन मानसिक विकारों के मामले में इसके अस्पताल इस दुनिया में बहुत कम उपलब्ध हैं। जब मन की स्थिति अशांत होती है तो सवाल होता है कि इस मन के इलाज के लिए किसी के पास जाएं। Srimadbhagvadgita इसका निश्चित उत्तर है। यदि कोई पाप किए बिना सुखपूर्वक, प्रसन्नतापूर्वक जीवन व्यतीत करना चाहता है और यदि कोई इस यात्रा को प्रसन्नतापूर्वक पूर्ण करना चाहता है, परमात्मा को जानना, उसके दर्शन पाना, मुक्ति, मोक्ष का लाभ प्राप्त करना और आगे बढ़ना है तो इसका एक ही उत्तर है गीता। उस परमात्मा से मिलन। Srimadbhagvadgita का पाठ, चिंतन और मनन करने से परमात्मा प्राप्त हो जाता है। उनके चरणों में यह जीवन अर्पण करते हैं। श्लोक तिहत्तर अध्याय अठारह। अर्जुन उवाच नष्टो मोह स्मृतिर्लब्धा त्वत्प्रसादान्मयाच्युत स्थितोस्मि गतसंदेह करिष्ये वचन तव। विषय, यह स्वीकार करने के द्वारा कि उसका मोह दूर हो गया है, भगवान की आज्ञा का पालन करने की अर्जुन की प्रतिज्ञा। अनुवाद। अर्जुन ने कहा, हे अच्युत, आपकी कृपा से मेरा भ्रम दूर हो गया और मुझे स्मृति प्राप्त हो गई। अब मैं संदेह से मुक्त हूँ, अतः मैं आपकी आज्ञा का पालन करूंगा। चिंतन। भगवान का पूरी गीता सुनाने का लक्ष्य अब पूरा हो गया था। अर्जुन मोह ऊब से बाहर निकलना चाहता था। ऐसी अवस्था में वह अपने सामने योद्धाओं का मुकाबला नहीं कर पाता।
जब मनुष्य भावनात्मक रूप से बहुत कमजोर हो जाता है, निराश हो जाता है, तब वह किसी से लड़ नहीं पाता। इसलिए लोग अक्सर दूसरों को धमकाने की कोशिश करने के लिए भावनात्मक हथियारों का इस्तेमाल करते हैं। वे जानबूझकर उन चीजों को करने की कोशिश करते हैं जो व्यक्ति उनके सामने पसंद नहीं करता है और अपने बुरे उद्देश्य को प्राप्त करने का प्रयास करता है। ऐसे उदाहरण न सिर्फ रामायण, महाभारत जैसे ग्रंथों में मिलते हैं, बल्कि दुनिया के कई इतिहासों में भी ये कम नहीं है। हथियारों पर प्रतिबंध के कारण आजकल लोग इन भावनात्मक हथियारों का व्यापक रूप से उपयोग करते हैं। अंततः ऐसे गीतों का मनोविज्ञान मन की दुर्बलता पर काम करता है, जो वास्तव में भगवान ने अर्जुन के संदर्भ में उपयोग किया है। इस गीता को भगवान के मुख से सुनकर अब अर्जुन के मन के सारे संदेह दूर हो गए हैं। अब वह बिना कोई और सवाल पूछे इसे स्वीकार कर रहे हैं। अर्जुन ने कहा, हे अच्युत, आपकी कृपा से मेरा भ्रम दूर हो गया और मुझे स्मृति प्राप्त हो गई। अब मैं संदेह से मुक्त हूँ, अतः मैं आपकी आज्ञा का पालन करूंगा। बोध। यहाँ भगवान और अर्जुन के बीच संवाद पूरा होता है। अब अर्जुन कोई संदेह नहीं पूछेगा, उसके सारे संदेह दूर हो जाते हैं। अब भगवान भी कुछ नहीं कहेंगे। Srimadbhagvadgita का विषय यही समाप्त हो जाता है, लेकिन हम इससे क्या सीखते हैं यह महत्वपूर्ण है। यह विषय यही समाप्त नहीं होता है। यह अकेले अर्जुन तक ही सीमित नहीं है, यह हम पर भी लागू होता है। जैसे हम भी ऐसे ही उदास लोग हैं, भगवान का यह गीताशास्त्र हमारे लिए भी है और हमारी आने वाली सभी पीढ़ियों के लिए भी है। श्लोक चौहत्तर और पचहत्तर अध्याय अठारह। संजय उवाच इत्यह वासुदेवस्य पार्थस्य च महात्मन् संवादमिमश्रोष्मद्भुत रोमहर्षणम् योगे योगेश्वरा कृष्णात् साक्षात कथत स्वयं। विश यह श्री कृष्ण और अर्जुन के संवाद की महिमा। अनुवाद। संजय ने कहा, इस प्रकार मैंने श्री वासुदेव और महात्मा अर्जुन के बीच यह अद्भुत रहस्यपूर्ण रोमांचक वार्तालाप सुना। मैंने श्री व्यास की कृपा से दिव्य दृष्टि प्राप्त करके इस परम गुह्य योग को अर्जुन को सुनाते समय स्वयं योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण से प्रत्यक्ष रूप से सुना है। चिंतन। महर्षि व्यास की कृपा से संजय को दिव्य ज्ञान प्राप्त हुआ था। अतएव हस्तिनापुर के राजमहल में बैठकर संजय उस दृष्टि के आधार पर राजा धृतराष्ट्र को युद्धभूमि का वर्णन कर रहे थे। संजय को यह आदेश राजा धृतराष्ट्र ने दिया था। Srimadbhagvadgita का प्रारंभ धृतराष्ट्र की जिज्ञासा और संवाद से देखा जाता है। पूरी गीता में पहले अध्याय में पहला और एकमात्र श्लोक धृतराष्ट्र का है। धृतराष्ट्र ने कहा, हे संजय, धर्म की भूमि कुरुक्षेत्र में युद्ध की इच्छा से मेरे और पांडु के पुत्रों ने क्या एकत्र किया। मानवीय रिश्ते इतने नाजुक होते हैं, जैसे जैसे वे लंबे और लंबे होते जाते हैं वे टूटते रहते हैं। पांडु के जीवित रहने पर धृतराष्ट्र उन्हें अपना भाई मानते थे। अब उसके पुत्र उसे पराये लगे, इसलिए वह पूछ रहा है कि पांडु के पुत्रों और मेरे पुत्रों ने यहाँ क्या किया है। यह तब था जब संजय ने अपनी दृष्टि कुरुक्षेत्र की पवित्र भूमि की ओर घुमाई और वहां उन्होंने राजा धृतराष्ट्र को भगवान और अर्जुन के बीच का गीतात्मक संवाद सुनाया।
संजय ने अपने शब्दों में इसका वर्णन किया है। संजय ने कहा, इस प्रकार श्री वासुदेव और महात्मा अर्जुन अर्थात परमात्मा और आत्मा है। वासुदेव परम आत्मा है और अर्जुन महात्मा है, उन्हें यह सर्वज्ञता प्रभु के वास्तविक मुख से प्राप्त हो रही है, इसलिए वे महात्मा हैं। मैंने उनका यह अद्भुत रहस्यमय रोमांचकारी संवाद सुना। श्री व्यास की कृपा से मैंने इस परम गुह्य योग को स्वयं योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण से अर्जुन को यह परम गुह्य योग प्रदान करते हुए सुना है। बोध, हम कभी नहीं जान पाएंगे कि कोई कैसे ईश्वर से निकटता प्राप्त कर लेगा। यदि वह प्रसन्न हो जाते हैं तो किसी भी तरह से किसी भी भक्त पर अपनी कृपा बरसाते हैं। संजय के भाग्य ने उन्हें भगवान से यह संवाद सुनने के लिए प्रेरित किया। महर्षि व्यास ने उन्हें दिव्य दृष्टि प्रदान की, लेकिन राजा धृतराष्ट्र के भाग्य में ऐसा नहीं था। हालांकि वह एक राजा था, लेकिन उसकी नियति अलग थी। तो उन्होंने स्वयं महर्षि व्यास से कहा कि मुझे यह दर्शन नहीं चाहिए, मेरी जगह संजय को दे दो। इस प्रकार संजय को महर्षि व्यास से दिव्य दृष्टि प्राप्त हुई और उन्हें सीधे उनके मुख से भगवान द्वारा बोला गया गीता ज्ञान सुनने को मिला। पूर्व पुण्य के कारण संजय की यही नियति थी। श्लोक 76 अध्याय 18। राजन संस्मृत्य संस्मृत्य संवादमिमद्भुतम केशवार्जुनयो पुण्यम हृष्यामि च मुहुर्मुहुः। विषय, कृष्ण और अर्जुन के बीच संवाद पर संजय की प्रसन्नता। अनुवाद, महाराज, भगवान कृष्ण और अर्जुन के बीच इस रहस्यमय, लाभकारी और अद्भुत बातचीत को याद करके मुझे बार बार खुशी होती है। चिंतन, गीता शास्त्र इतना मधुर, दुर्लभ, रहस्यमय और लाभकारी है कि हम इसकी तुलना किसी अन्य शास्त्र से नहीं कर सकते। यह एक ऐसे व्यक्ति को भी पुनर्जीवित करता है जो अवसाद से पूरी तरह से थक चुका है, उसे नए सिरे से जीवन शक्ति प्रदान करता है। इसलिए संजय ऐसे हो गए हैं। वह अपनी खुशी छुपा नहीं सकता, वह इसे ढंक नहीं सकता। यही कारण है कि राजा धृतराष्ट्र अर्जुन और भगवान कृष्ण से नाराज हैं। यह जानने के बावजूद संजय ने ईमानदारी से राजा धृतराष्ट्र से अपनी खुशी व्यक्त की। इस प्रकार उन्होंने इसे अपने शब्दों में व्यक्त किया है। मेरे नाथ, भगवान कृष्ण और अर्जुन के बीच इस रहस्यमय, लाभकारी और अद्भुत बातचीत को याद करके मुझे बार बार खुशी होती है। बोध, अक्सर अगर हम कोई अच्छी खबर या कोई अच्छा काम सुनते हैं तो वह घटना तब तक अच्छी नहीं बैठती जब तक हम उसे दूसरों के साथ साझा नहीं करते। फिर अगर हमें इसे किसी दुश्मन के साथ साझा करना पड़े तो भी हम इसे साझा करते हैं। यह उस पल का आनंद है जो अलग है, जिसे संजय ने भगवान कृष्ण और अर्जुन के बीच संवाद सुनकर बनाया है। संजय जानता है कि चूंकि अर्जुन और कृष्ण राजा धृतराष्ट्र के पुत्रों के विरुद्ध युद्ध कर रहे हैं, इसलिए वह स्वाभाविक रूप से उन दोनों के प्रति तीव्र क्रोध, घृणा और ईर्ष्या से भरा हुआ है। फिर भी वह अपनी खुशी छुपा नहीं सका। उन्होंने इसे राजा धृतराष्ट्र से व्यक्त किया। श्लोक 77 अध्याय 18। तच्च संस्मृत्य संस्मृत्य रूपमत्यद्भुत हरे विस्मयो में महान राजन हृष्यामि च पुनः पुनः। विषय, भगवान के ब्रह्मांड रूप को याद करने में संजय की प्रसन्नता।
अनुवाद। हे राजन, ऊपर श्रीहरि के उस परम अलौकिक रूप का स्मरण करके भी मेरा मन बड़ा विस्मित हो रहा है और मैं बार बार हर्षित हो रहा हूँ। चिंतन। भगवान की लीला देखकर संजय की खुशी आसमान छू गई है। भगवान की वह अमृतमयी टीका उनके हृदय को छू गई है। लेकिन संजय उस भगवान श्रीहरि, भगवान श्री कृष्ण के अलौकिक रूप को देखकर बहुत खुश हुए, जिन्होंने उस युद्ध के मैदान में भी अर्जुन को अपना लौकिक रूप दिखाया था। ऊपर रहकर वह परमात्मा के उस विराट स्वरूप का स्मरण कर रहा है। उसे लगता है कि उसका जन्म काफी सार्थक रहा है। मनुष्य ने जो कुछ पाने के लिए जन्म लिया है, वह उसे मिल गया है। अर्जुन, संजय और महर्षि व्यास के अतिरिक्त भगवान के उस विश्वरूप को कोई नहीं देख सकता था। यही मनुष्य का जन्म लेने का मूल उद्देश्य है। हमें ईश्वर के इस विराट स्वरूप को अपनी आंखों से देखना चाहिए। यह मानव जन्म उनके इस सनातन रूप के शरीर को, उसमें रचे बसे ब्रह्मांड को और उसकी सारी विविधताओं को देखने के लिए ही है। ईश्वर अपनी आंखों से उस ब्रह्मांड को देखना चाहता है जिसे उसने स्वयं प्रकट किया है। इसलिए वह इतने सारे जीवन को जन्म देकर इस ब्रह्मांड की सुंदरता और इसकी विविधता को देख रहा है। लोग यहाँ आकर भौतिक सुखों में फंस जाते हैं और ईश्वर के मूल उद्देश्य को भूल जाते हैं। मनुष्य जन्म एक आश्चर्य है। परमेश्वर मनुष्य में अपनी भावनाओं और दर्शनों को आत्मसात करने में सक्षम था, लेकिन मनुष्य ने उसे संकुचित कर दिया, सीमित कर दिया। वह अपने जन्म का उद्देश्य भूल गया। वह इस धरती की विविधता, पशु पक्षियों के सौंदर्य, प्रकृति, नदियों, समुद्रों और पहाड़ों को देखना ही भूल गया। रात के अंधेरे में वह ब्रह्मांड, ग्रहों, तारों, चंद्रमा, आकाशगंगा की सुंदरता को देखना भूल गया और शरीर तथा उसके माध्यम से पृथ्वी के संसाधनों पर अपना अधिकार जताने लगा, जहां वह खुद उसके शरीर का मालिक नहीं। वह अपने मोह में फंसकर इस मूल जन्म को उसके लिए बर्बाद करने लगा। केवल पेट और शरीर के सुखों में ही अटके रहते हैं। इसके अलावा वह एक बहुत ही क्षुद्र दृष्टि के साथ जीने लगा जो अनंत तक पहुंच गया। जब संजय को महर्षि व्यास की कृपा से दिव्य दृष्टि मिली और उस दिव्य दृष्टि से उन्होंने भगवान के विश्वरूप को देखा, तो वे स्वयं के अस्तित्व को भूल गए। उन्होंने उसे पूर्ण रूप से प्राप्त कर लिया जिसके लिए मनुष्य का जन्म हुआ है। जो इस मानव शरीर में भगवान का सार्वभौम रूप धारण करने के लिए आया, उसने जो कुछ भी प्राप्त किया है वह प्राप्त कर लिया है, इसलिए वह अधिक से अधिक आनंदित होता जा रहा है। वह अपनी खुशी छुपा नहीं सकता। वह इन शब्दों में राजा धृतराष्ट्र को इसका वर्णन करता है। हे राजन, ऊपर श्रीहरि के उस परम अलौकिक रूप का स्मरण करके भी मेरा मन बड़ा विस्मित हो रहा है और मैं बार बार हर्षित हो रहा हूँ। बोध। जन्म से पहले इस शरीर को धारण करने का मूल उद्देश्य परमपिता का सार्वभौमिक रूप धारण करना है। इसलिए भगवान ने अपनी आत्मा के रूप में इस मानव शरीर में अपना एक अंश डाला। लेकिन जैसे ही हम इस भूमि पर अपनी आंखें खोलते हैं, हम यहाँ इस सृष्टि की महिमा को देखते हैं और अपने मूल लक्ष्य को भूल जाते हैं जो कि ईश्वर को देखना था। पेट और शरीर के बंधन में ही सुख में खो जाता है।
आत्मचिंतन को भुला दिया जाता है। फिर यहाँ से फिर जाकर परमात्मा से मिलने की इच्छा नहीं होती। दरअसल हम जीवन भर उस परमात्मा को धोखा देते रहते हैं। वह अपने को धोखा देता रहता है। हमारी यह आत्मा, जो समस्त ब्रह्मांड की चेतना को धारण करने के योग्य है, ऐसे क्षुद्र सुखों में फंस जाती है। लेकिन वह भी इस शरीर को अमर नहीं कर सकता। अनेक प्रकार के भोजन करता है, औषधि लेता है, परंतु अंत में शरीर वृद्धावस्था और मृत्यु में पहुंचता है। याद आते ही वह परमात्मा की खोज में लग जाता है, नहीं तो वह अलग अलग योनियों में भ्रमण करते हुए यहाँ बार बार चक्कर लगाता है। क्षणिक सुख के नाम पर व्यक्ति अनंत कष्ट और पीड़ा सहता रहता है। हालांकि उस भगवान की कोई याद नहीं है जिसकी दृष्टि में सच्चा सुख है। ईश्वर की वह सुंदरता, वह सार्वभौमिक कला आंख की पहुंच से परे है। उसके दर्शन की इच्छा होने पर ही आत्मदर्शन और दिव्य दृष्टि की संभावना उत्पन्न होती है और तभी परमानंद की प्राप्ति हो सकती है। फिर इस संसार में और किसी चीज में रस नहीं है, आसक्ति नहीं है। ईश्वर के दर्शन ही उत्तम सुख है। श्लोक अठहत्तर अध्याय अठारह। यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धर तत्र श्रीर्विजयो भूतिर्ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम। विषय श्री कृष्ण और अर्जुन के प्रभाव का वर्णन। अनुवाद। मैं मानता हूं कि जहां योगेश्वर भगवान कृष्ण हैं और जहां गांडीव धनुष चलाने वाले अर्जुन हैं, वहां श्री, विजय, विभूति और अचल नीति है। चिंतन। भगवान कृष्ण और अर्जुन को नारायण और नर की जोड़ी माना जाता है। सारी दुनिया देख सकती थी कि ईश्वर की ये दोनों शक्तियां एक साथ आ गई हैं, लेकिन जन्म लेने वाले धृतराष्ट्र को अपनी असीम, अपार दैवीय शक्ति का अंदाजा नहीं था। इसलिए वह समान रूप से अंधा और बुद्धि में भ्रमित था। वे स्वयं राजा होते हुए भी सत्ता की अंधी लालसा में दुर्योधन जैसे प्रतिशोध से भरे अपने पुत्र को भीतर से वैसा ही पाप करने के लिए प्रेरित कर रहे थे। संजय उनके सारथी थे। असल में संजय को धृतराष्ट्र के लिए खुद बोलना चाहिए था, लेकिन वह बेचारा भी सच और झूठ का फर्क जानता था। यह अंधा धृतराष्ट्र इस बात का जीता जागता उदाहरण है कि जब लोग पद पर आसीन होते हैं और धन संचय करते हैं तो वे किस प्रकार उस पद और धन के आदी हो जाते हैं। लेकिन उन्हें यह एहसास नहीं है कि जो पद और धन उन्होंने धोखे से जमा किया है वह केवल भगवान का है और वह उन्हें वापस मिट्टी में मिला देता है। संजय सत्ता और धन के इस सुख में अंधे धृतराष्ट्र को स्पष्ट शब्दों में यही याद दिला रहे हैं। मेरा मानना है कि जहां योगेश्वर भगवान कृष्ण है और जहां गांडीव धनुष चलाने वाले अर्जुन हैं, वहां श्री, विजय, विभूति और अचल नीति है। बोध। इस संसार में सत्य को कोई नकार नहीं सकता, लेकिन सच्ची प्रवृत्तियों और आसुरी प्रवृत्तियों के बीच हमेशा संघर्ष होता है। आसुरी प्रवृत्तियां सदैव घृणा, ईर्ष्या, सत्य, शक्ति का तिरस्कार करती हैं। इसलिए मनुष्य और मनुष्य के बीच यह युद्ध जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। लेकिन झूठ ज्यादा दिन नहीं टिकता, वो कभी भी सच को मात नहीं दे सकता। विजय सत्य की ही होती है, झूठ को दबाना जारी है। महाभारत युद्ध एक संघर्ष है, सत्य और असत्य के बीच की लड़ाई है।
राजा धृतराष्ट्र और उनके सौ कौरव पुत्रों ने झूठ का मार्ग अपनाया और पांडवों की तरह धर्मी विभूतियों को नष्ट करने की कोशिश की। परिवार में कौन बहादुर है और कौन सच्चा, यह स्वत ही पता चल जाता है। लेकिन हमारी अहमियत कम न हो जाए, दुनिया हमारी भी इज्जत करे, इस लगाव के चलते जिनमें कुछ पैदा करने का साहस नहीं होता, वे भाईचारा पैदा करते हैं। आंतरिक कलह संघर्ष पैदा करता है। उन्हें यह भान नहीं है कि इन सत्यवादी, शक्तिशाली प्राणियों का उपयोग करके, उनका सहयोग करके, उनके होने से हम अपने से भी अधिक अनंत साम्राज्य के शासक बन जाएंगे। अगर कौरवों ने पांडवों के तेरह साल व्यर्थ वनवास में बर्बाद नहीं किए होते तो वे इंद्रप्रस्थ और हस्तिनापुर के राज्यों की सीमाओं को सभी दिशाओं में दूर दूर तक बढ़ा देते। आज हम जो देखते हैं, यह उससे कहीं अधिक महान राष्ट्र बन गया होता। इस बढ़ती आबादी के लिए यहाँ ज्यादा जगह उपलब्ध होती, ज्यादा जगह दी जाती। लेकिन रामायण काल में कैकेयी से शुरू हुई यह गृहस्थी इस देश के लिए हमेशा के लिए अभिशाप बन गई। यहाँ परंपरागत रूप से केवल भाईचारा ही चला आ रहा है, तभी तो पड़ोसी मुल्क आकर लोगों को लूटते हैं। मुगलों, अंग्रेजों जैसे लोग यहाँ राज करते हैं और उन्हें लूटकर कंगाल बना देते हैं। लेकिन हम आंतरिक कलह, भ्रातृ संघर्ष, युद्ध में ही सुख पाते हैं। सत्य की खोज में ईश्वर हमेशा पीछे रह जाता है। वास्तव में प्रभु ने इसके लिए ही हमें यह गीता शास्त्र दिया है। यदि इसे शास्त्रों सहित शस्त्र के रूप में प्रयोग किया जा सके तो हमें कभी कोई पराजित नहीं कर सकेगा, क्योंकि इस गीता शास्त्र के माध्यम से भगवान हमेशा हमारे साथ रहेंगे। अब तक हमें अठारहवें अध्याय का श्लोक नाम सड़सठ से अठहत्तर तक श्री गीता का महात्म्य बताया। इसके साथ ही Srimadbhagvadgita का अठारहवां और अंतिम अध्याय यहीं पर पूरा हुआ है। श्री कृष्णार्पणमस्तु।